दोस्तों, हमारे आज की जो सेलिब्रिटी गेस्ट हैं, इनकी पहली फिल्म थी अब aayega maza. शायद उस समय किसी को नहीं पता था कि इनकी जर्नी में इंडीड इन्हें तो maza aayega, लेकिन इनके काम से पब्लिक को, हमें और आपको इतना maza aayega कि हम हमेशा इनके बारे में जिक्र करते रहेंगे, बात करते रहेंगे। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं 1984 की रिलीज हुई फिल्म अब aayega maza के लिरिसिस्ट यानी सॉन्ग राइटर sameer की। Let's welcome him. Welcome to ETC Bollywood Business.
Thank you, thank you komal.
Sameer, almost 30 years हो गए हैं।
Yes.
How do you look back at the journey? 1984 से जो शुरुआत हुई, अब भी आप इतने इन डिमांड लिरिसिस्ट हैं, इतने इन डिमांड सॉन्ग राइटर हैं और आपने काम तो खैर बेशुमार किया है। How do you look back at the journey?
See komal, मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैं वैसे सच पूछो तो मेरी आदत पीछे मुड़ के देखने की नहीं है, बट कभी जब ऐसे सवाल आते हैं सामने कि आपकी जर्नी कैसी रही आपने, तो मुझे बहुत मज़ा आता है क्योंकि बड़ी एडवेंचरस जर्नी रही है और लिटरली तीन जनरेशन की जर्नी रही है। तो इतनी सारी कहानियां मेरे दिमाग में, जैसे तुमने अब aayega maza का जब नाम लिया तो मेरे साथ इतनी सारी कहानियां जुड़ गईं, इतने सारे चेहरे याद आने लगे, इतने सारे इंसिडेंट और एक्सीडेंट याद आने लगे कि मतलब अगर मैं तुमसे बात करना चाहूं और पुरानी बातों का जिक्र करूं तो मुझे लगता है कम से कम पंद्रह दिन तो हम लोगों को इस पुरानी जर्नी को याद करने में लग जाएगा।
<laughs> तो आपकी एंट्री Bollywood में सिर्फ इसलिए हुई क्योंकि आप फेमस लिरिसिस्ट अनजान साहब के पुत्र हैं?
मेरे पिता गीतकार अनजान की कभी तमन्ना थी कि मैं इस इंडस्ट्री में आऊं।
रियली?
हाँ, क्योंकि उन्होंने बहुत लंबा अंतराल संघर्ष का जिया था, तो उनको ये डर था कि मैं उस आग में आके फिर न जलूं, और उन्होंने इसीलिए मुझे एम कॉम करवाया। और उन्होंने कहा कि तुम कोई Business कर लो, कहीं सर्विस कर लो, चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाओ, बट इधर मत आओ। मगर क्या है, देखो जो लिखा है, मेरा एक शेर है कि जो होना है वो होना है, फिर किस बात का रोना है।
डेस्टिनी, क्या बात है।
लाइफ में जो जब अगर आपको इस बात पे यकीन है कि every moment is written, then have faith in that and go ahead.
<laughs> Move ahead.
तो वही सोच के मैंने वो पढ़ाई पूरी की, मैंने बैंक में सर्विस एक दिन किया, एक दिन, क्योंकि उस दिन पहले ही दिन बैलेंस शीट नहीं मिली तो मुझे लगा कि यार यहीं से बैलेंस शीट गड़बड़ हो रही तो जिंदगी की बैलेंस शीट ना बिगड़ जाए।
एक दिन। <laughs>
हाँ,
और आपने सोचा होगा लोगों के नोट गिनूं, इससे बेहतर है मैं मेरे ही नोट गिनूं, मेरे ही नोट गिनूं, उससे ही फुर्सत नहीं है।
हाँ, ऐसा अपने, अपना खुद का नोट क्यों नहीं कर, अपना खुद का नोट क्यों नहीं। तो ये सोच के मैं, ये एक रात का फैसला था।
<laughs> हम्म।
हाँ, लिखने की जो हॉबी थी वो शुरू से थी और वो शौकिया तौर पे लिखता रहा, क्योंकि वो जर्म्स कहीं ना कहीं इनसाइड थे मेरे, तो मैं उसको डेवलप करता रहा क्योंकि मुझे बड़ा maza आता था।
हम्म। मगर जब आप इस इंडस्ट्री में आए 1983, 82 में आए होंगे, 84 में आपकी पहली फिल्म रिलीज हुई, आपको भी अपने डैडी की तरह संघर्ष करना पड़ा?
जी। बिल्कुल, मुझे ऐसा लगता है komal कि बिना अंधेरे के उजाला कहीं नहीं है, और अगर है तो उजाले की कोई अपनी औकात नहीं है, कोई उसका लुत्फ नहीं है। लिटरली नौ साल, 81 में मैं बॉम्बे आया, 81 से लेके 89 तक, ये लिटरली नौ साल का जो संघर्ष था, और वो संघर्ष भी ऐसा वैसा नहीं था, मतलब जो संघर्ष के सबसे बुरे दौर से जिसको गुजरना कहते हैं। मैं भी चाल में रहता था, मैं भी लोकल ट्रेन में चलता था, मैं भी बसों की लाइनों में घूमा हूँ, मैं भी कितनी रातें भूखा सोया हूँ। तो जो कुछ करवाना था,
पर आपके पिताजी भी तो इस इंडस्ट्री का हिस्सा थे।
मगर पिताजी के पास मैं नहीं था। और बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है।
क्यों?
कहानी ये है कि जब मैं आया तो उनको पता भी नहीं था कि मैं Mumbai, क्योंकि वो जैसा मैंने कहा ना, वो नहीं चाहते थे कि मैं आऊं।
वो नहीं चाहते थे। हाँ हाँ।
तो मुझ में कहीं ना कहीं एक वो खुन्नस थी कि अगर वो नहीं चाहते तो, और उनके अगर उनके आदेश के बगैर, उनकी इच्छा के बगैर मैं आ रहा हूं, तो ये मेरी ड्यूटी बनती है कि मैं अपनी ज़मीन खुद बनाऊं। उस तरह से मैं एक साल तक उनसे जुदा रहा और अपनी लड़ाई लड़ता रहा। मैंने जर्नलिज्म किया, मैंने ट्यूशंस किए, और एक बार उस एक साल के दरमियान मुझे जब बनारस जाना पड़ा तो जब मेरी माँ ने मुझे देखा तो मुझे याद है कि चर्चगेट से मैंने ग्यारह रुपए की एक शर्ट खरीदी थी, वही पहन के मैं बनारस गया था। तो जब माँ ने देखा तो उसको लगा, अरे तो मैं एकदम पतला हो गया था संघर्ष कर करके, तो उसको कहीं ना कहीं तकलीफ हुई। तो उसने पूछा मुझसे, तो मैंने नहीं कोई बात नहीं मम्मी, मैं ठीक हूँ, अच्छा चल रहा है सब, क्योंकि माँ से तो मैं बोल नहीं सकता कि मैं किस दौर से गुजर रहा हूँ। तो माँ ने एक खत लिखा पिताजी के नाम कि मेरा बेटा पिछले एक साल से आपके शहर में इस तरह से संघर्ष कर रहा है, आप कभी उससे मिलने की भी जरूरत नहीं की और आप उससे कभी मिले भी नहीं। तब उनका एक लेटर गया, भाई मेरे सपने में आपका बेटा नहीं आता, मुझे कैसे पता चलेगा कि आपका बेटा इस शहर में है।
My goodness.
खैर फिर उन्होंने मेरे किसी रिलेटिव के थ्रू ये पता लगाया मैं कहाँ रहता हूँ। फिर उन्होंने मुझे बुलवाया और एक मीटिंग की। और मुझे याद है पाम्पोस से जो लिंकिंग रोड पे जो रेस्टोरेंट, हाँ, बहुत पॉपुलर हुआ करता था उस जमाने में, वहाँ मेरी मीटिंग फिक्स हुई।
लिंकिंग रोड पे पैम्पोश रेस्टोरेंट हुआ करता था। हाँ। हम्म।
और लिटरली सोचो मैं हो गया था उस वक्त तेईस साल का, twenty three year old I was. और पिताजी से मेरे ख्याल से मेरा रिश्ता जो था बहुत ही अजनबी रिश्ता था, क्योंकि तेईस साल के बाद, तेईस सालों में मैं उनसे मुश्किल से तीन या चार बार मिला होऊँगा, क्योंकि उनका Mumbai से बनारस जाना बहुत कम होता था। क्योंकि सत्रह साल तक तो उन्होंने जो लड़ाई लड़ी, उनको खुद के खाने के पैसे नहीं थे, खुद रहने की जगह नहीं थी।
अच्छा। हम्म। ओ ओ।
और हम लोग, हमारे ग्रैंडफादर जो थे वो बैंक में सर्विस करते थे, तो हाँ, तो उन्हीं के सरमाए में हम जीते थे, उन्हीं के साथ रहते थे, उन्हीं को किस आ, करीब पाँच सात साल तक तो मुझे लगता था वही मेरे फादर है।
तो उससे घर चलता था। हम्म।
तो लिटरली एक मेहमान की तरह हमारा रिश्ता था। मगर जब मैं यहाँ आया और उनसे मैं मिला और जब मैं बड़ा होने लगा तो डेफिनेटली एक दो बार फिर गए मुलाकात, बट वो मुलाकात ऐसे ही होती थी जैसे मुझे लगा मेरा कोई रिलेटिव आया है, दो दिन रहेगा और चला जाएगा। तो एक तेईस साल के बाद बाप बेटे का मिलन हुआ और उस मुलाकात में उन्होंने कुछ सवालात मुझसे किए, वो बड़े कमाल के थे। पहले ही सवाल ये था कि अब आप यहाँ आ गए हो और मेरी मर्जी के खिलाफ आप आए हो और आप जवान हो, आपको अपने डिसीजंस लेने की पूरी आज़ादी है। मैं आपसे चंद सवाल करूँगा, अगर आपने उसका सही जवाब दे दिया तो मैं आपको ग्रीन झंडी दिखाऊँगा, नहीं तो फिर आपकी दुनिया है, आप अपनी तरह से जैसे जीना चाहें जिए। और पहला सवाल था komal कि आप सोचो ऐसे मोमेंट पे इस जगह ये सवाल पूछना, उन्होंने मुझसे पूछा कि आपने जिंदगी में कभी किसी से प्यार किया है? एक मिनट के लिए तो मैं बहुत चक्का हो गया, यार ये कोई जगह है और ये कोई सिचुएशन नहीं है ऐसा सवाल पूछने की। मगर मैं चूंकि I was ready, आज ही मुझसे जो पूछेंगे मैं उसका दो टूक जवाब दूंगा।
मैं सच
तो मैंने बोला हाँ किया था। क्या सोच के प्यार किया था? तो मैंने बोला कब जब कोई प्यार करता है तो कुछ सोच के नहीं करता, प्यार हो जाता है, आदमी किसी को पसंद करता है, प्यार करने लगता है। अच्छा अब आप मुझसे पूछिए कि मैंने आपसे सवाल क्यों पूछा? तो मैंने बोला बताइए। बोले कि पहले सवाल में आप पास हो गए हैं इसलिए मैंने आपसे पूछा, आप मुझसे पूछिए कि आपने सवाल क्यों पूछा। बोले ये इंडस्ट्री जो है वो एक महबूबा की तरह है और ये बावफा भी हो सकती है और बेवफा भी हो सकती है, मगर जो सच्चा आशिक होगा वही यहाँ aayega, क्योंकि उसको इसकी परवाह नहीं है कि बेवफा हो या बावफा हो। तो मुझे ये राइटर राइटर तो मुझे ये समझ में आया कि आपकी दीवानगी जो है, जो काम आप करते हो उसको पूरी शिद्दत और पूरी लगन से करते हो, तो यहाँ तो पास हो गए।
सुपर्ब, ये एक सॉन्ग राइटर ही बोल सकता था, कोई राइटर ही बोल सकता था। वंडरफुल, वाओ।
दूसरा सवाल था
आपको सडनली अपने पिताजी इतने अच्छे लगने लगे होंगे तेईस साल बाद।
या, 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 या यार नहीं नहीं, और मुझे लगा क्योंकि तब तक मुझमें सोचने और समझने की ताकत बहुत हो चुकी थी, तो मैं समझ गया कि नहीं इन्होंने बहुत इंटेलिजेंट सवाल किया था। जबकि जब उन्होंने सवाल किया तब मैंने ये अंदाजा नहीं लगाया था कि ये सवाल इसलिए किया गया होगा।
या करेक्ट,
दूसरा सवाल ये था कि देखो एक चीज याद रखना कि अगर तुमको जन्नत देखनी है तो मरना खुद पड़ेगा।
वाओ,
ज्यादातर लोग देखना तो चाहते हैं, जन्नत देखनी है मगर मरना नहीं चाहते।
लेकिन मरना नहीं चाहते। करेक्ट,
तो ये सोचो अगर मरोगे नहीं तो जन्नत दिखेगी कैसे?
तो जन्नत कैसे नसीब होगी?
जो मरेगा वो देखेगा। तो संघर्ष के लिए तैयार रहना। लास्ट सवाल ये था कि तुम जिंदगी में बाकी जो हेल्प मुझसे चाहोगे मैं तुमको करूंगा, अगर तुमने कभी मुझसे कहा कि पापा एक लाइन मुझे नहीं सूझ रही है तो मैं तुमको उसी वक्त घर से बाहर निकाल दूंगा। क्यों? कि तुम अपनी लड़ाई, जैसे मैंने कहा ना कि मरने तुम आए हो, मरना तुमको पड़ेगा, तो अगर तुम्हारी वो आदत यहां खराब हुई तो तुम जिंदगी भर डिपेंडेंट रहने के आदी हो जाओगे, और मैं वो तुमको करने नहीं दूंगा, क्योंकि मैंने जीवन को बहुत करीब से देखा है। इसलिए मैं यहाँ, क्योंकि उन्होंने जो मुझे उसके बाद उन्होंने एक साल काम नहीं करने दिया, बोले एक साल तक तुम कलम नहीं उठाओगे।
अच्छा।
क्यों? कि तुम जिस इंडस्ट्री में आए हो पहले अभी तुम थ्योरी पढ़ के आए हो, प्रैक्टिकल अब तुमको मैं पढ़ाऊंगा।
प्रैक्टिकली। हाँ।
पहले चलो समझो कहानी क्या होती है, सिचुएशन क्या होती है, ऑब्जर्वेशन क्या होती है, ट्यून क्या होती है, कैसे लिखी जाती है। और एक कमाल उन्होंने किया, बोले पहले दिन जब मुझे कल्याण जी आनंद जी के यहाँ लेके गए, उन्होंने बोला जब वो सिचुएशन सुनाएगा डायरेक्टर तो उस पर तुम भी मुखड़ा लिखोगे और मैं भी मुखड़ा लिखूंगा, और तुम्हारा और अपना मुखड़ा मैं दोनों अपने नाम से सुनाऊंगा। जिस दिन तुम्हारा मुखड़ा पास हो गया उस दिन मैं तुमको बोलूंगा कि अब ये कलम तुम्हारा है, तुम आगे बढ़ो।
वंडरफुल, अरे वाह।
और एक साल तक हर सिटिंग, क्या लक्ष्मीकांत की सिटिंग, क्या आर डी बर्मन की सिटिंग, क्या कल्याण जी, क्या बप्पी लहरी,
जो आपने कहा तीन जनरेशन, तो फर्स्ट जनरेशन वाले म्यूजिक डायरेक्टर्स
फर्स्ट जनरेशन के म्यूजिक डायरेक्टरों के यहाँ मेरी आजमाइश शुरू हुई। और मुझे वहां ले जाया जाता था कि मेरा बेटा है, ये ऐसे आया हुआ है कुछ काम से, तो जरा टाइम पास के लिए बैठता है, इसलिए हर जगह जाने की इजाजत थी।
ऐसे ही आया हुआ है टाइम पास के लिए।
जब दो एक साल के बाद पहली बार, और मुझे वो फिल्म याद है, एक फिल्म बनाई थी अरुण दत्त ने, बिंदिया चमकेगी, रेखा जी हीरोइन थी, उसमें जब मेरा मुखड़ा पास हुआ उस दिन उन्होंने बोला नाउ यू गो हेड, अब अब तुमको समझ में आ गया कि ये प्रैक्टिकल नॉलेज और थ्योरिकल नॉलेज में फर्क क्या है।
हाँ हाँ हाँ, कि बेटे तेरी किस्मत चमकेगी। लवली। अरे यार, मतलब तबीयत खुश हो गई ये सुन के तो। वंडरफुल।
<laughs>
सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट आपको अपने पिताजी से क्या मिला?
कमाल का कॉम्प्लीमेंट, उनके कॉम्प्लीमेंट भी जैसा मैंने सवाल तुमसे बताया ना, उनके कॉम्प्लीमेंट भी कमाल होते हैं।
<laughs>
मुझे याद है एक डायरेक्टर थे कल्पतरु, उन्होंने एक बार, हाँ के परवेज है, बाद में उन्होंने अपना नाम कल्पतरु रख लिया था।
हम्म। के परवेज उनका नाम था, फिर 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 कल्पतरु, हाँ कल्पतरु लग गया।
तो उन्होंने मेरे फादर से एक दिन पूछा कि आपका बेटा कैसा लिखता है,
हम्म।
तो उन्होंने कहा बहुत बुरा लिखता है।
आपके फादर ने कहा?
हाँ, मेरे फादर ने कहा कि वो बहुत खराब लिखता है।
हाँ।
तो उन्होंने बोला आप अजीब फादर हो यार, अपने बेटे के बारे में ऐसी बात करते हो कि बहुत खराब लिखता है।
हाँ।
बोले आप अजीब डायरेक्टर हैं कि एक बेटे के बाप से पूछते हो कैसा लिखता है। यार वो अच्छा लिखता है इसीलिए तो आप मुझसे पूछ रहे हैं, वरना ये सवाल आप मुझसे करते क्यों? और अगर आप इंटेलिजेंट होते तो पहले आप उससे लिखवाते, आप खुद मुझे बताते। तो उनके कॉम्प्लीमेंट ऐसे होते थे, you know, he was so practical, he was so practical.
बड़े आड़े टेढ़े का। हाँ।
जब मैं कभी पूछूं भी ना कि डैडी आ, कैसा लगा म्यूजिक, आज तक वो मतलब गुजर गए, मगर उन्होंने जैसा होता है ना, बहुत से फादर्स को मैंने देखा बेटा तुमने तो तूफान खड़ा कर दिया, तुमने कुछ नहीं।
हम्म।
हमेशा एक डायलॉग होता था, बेटा अच्छा कर रहे हो बट अभी बहुत अच्छा करना है। और उन्होंने कमाल का एग्जाम्पल दिया था कि क्रिएटर्स की जो औकात होती है ना, जो क्रिएटिव आदमी होता है, उसकी औकात एक कतरे की होती है, समंदर की एक बूंद की तरह होती है, एक ड्रॉप की तरह होती है, और हर कतरे की, हर ड्रॉप की ख्वाहिश होती है समंदर बनने की, जो कभी बन नहीं पाता।
हम्म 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 करेक्ट वाओ ओ ओ ओ
मगर इस प्यास में जीना ही क्रिएटिविटी है। ये प्यास जिस दिन आपकी मर गई, वो क्रिएटिविटी खत्म हो जाती है।
करेक्ट तो क्रिएटिविटी भी खत्म हो गई।
तो इसलिए आप परफेक्शनिस्ट कभी हो नहीं सकते।
लवली
जिस दिन आपको लगने लगे कि आपने बहुत कुछ कर लिया, उस दिन कलम रख देना और अपने स्वांतः सुखाय के लिए लिखते रहो।
<laughs> मगर अभी तक तो आप उस जगह नहीं पहुँचे कि आप कलम रखने की सोच रहे हैं।
नहीं नहीं komal, अभी मैं तो, मेरी लड़ाई तो ऐसी है कि मैं जब गिरता हूं ना तो मुझ में संभलने की और ताकत, और मैं उन्हीं को याद करता हूं। जैसे उनकी लाइन है ना कि, कि जग अभी जीता नहीं है, मैं अभी हारा नहीं हूं, फैसला होने से पहले हार क्यों स्वीकार कर लूं।
नहीं हूँ।
तो जिंदगी जितना आजमाती है, मुझे मालूम है कि मुझे उतना दे के जाएगी, इसलिए मैं आजमाइश से घबराता नहीं।
वेरी ट्रू
और मुझे इतना मजा आ रहा, मैं बताऊं कि जो कुछ मैंने लिखा, जैसे तुमने पूछा ना कि पुरानी यात्रा, तो मुझे कुछ याद नहीं अगर सच पूछो तो। लोग याद दिलाते हैं, और कई बार तो ऐसे भी मौके आए हैं कि लोग अच्छा अच्छा कुछ कुछ होता आपने लिखी थी, क्योंकि मैं मीडिया से, अपना ढोल बजाने से और इन चीज़ों से बहुत दूर रहा, केवल काम करता रहा करता रहा। और अभी भी मुझे एक ही सनक है, बस काम करना है। और न तो मैंने कभी इतिहास लिखने के लिए काम किया। अब लोग बोलते हैं भाई इंडस्ट्री में हाईएस्ट नंबर ऑफ फिल्म लिख दिए, हाईएस्ट नंबर ऑफ का 703 अभी तक हुई है।
कितनी फ़िल्में हो गई आपकी 700 से अधिक? और गाने?
गाने तकरीबन चार हजार, साढ़े चार हजार गाने हुए।
ओह my गॉड
तो मेरे पहले ये रिकॉर्ड था बख्शी साहब के नाम।
हम्म हम्म।
बख्शी साहब ने बहुत काम किया और मैं उनका बहुत बड़ा फॉलोअर रहा हूँ और मैं वो मेरे गुरु की तरह हैं।
आनंद बख्शी साहब। हम्म
मगर ये जब मैंने शुरू किया तो मैंने कभी ड्रीम में भी नहीं सोचा था कि ये सफ़र मैं यहाँ तक तय कर पाऊंगा, यह तीस साल का सफ़र मेरा होगा।
कि आप
आजकल की जनरेशन के, के लोगों को एक बड़ी अजीब सी बीमारी है, यार ये पुराना हो गया यार, कुछ नया ट्राई करते हैं। <laughs> मगर जो आदमी आप नए और पुराने का संगम इतना खूबसूरत होता है कि नए लोग जो चीज मिस करते हैं वो पुराने में होती।
करेक्ट
वो किसी ने बहुत अच्छा कहा ना कि ये नगमे न होते, ये तराने न होते, हम नए न होते अगर ये पुराने न होते।
पुराने ना होते।
<laughs> तो कहीं ना कहीं मैं, जैसे मैंने फालतू जब लिखी, चार बज गए लेकिन पार्टी अभी बाकी है, वो फिल्म मेरे लिए इसीलिए चैलेंज थी कि मैं बताना चाहता हूं कि नहीं, अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं मुझसे, I will do it, but अगर आप अनु मलिक को, नदीम श्रवण को, आनंद मिलिंद को अगर आप प्लेटफॉर्म नहीं दोगे, काम ही नहीं दोगे, then how they will prove.
हम्म। बाकी है। तो फिर वो तो फिर वो कैसे करेंगे? Exactly exactly. आपने सुपर और प्रूव कर ही रहे हैं बट sameer साहब आपने ये कहा कि जब जब भी मैं गिरता हूं, मगर एज अ लिरिसिस्ट गिरते क्यों हैं?
मगर मैं इस लड़ाई में मैं प्रूफ करके रहूंगा, ये मैंने फैसला या
हम्म।
बख्शी साहब से मैंने यही सेम सवाल पूछा था कि अंकल एक आदमी नंबर वन पे जाके खत्म क्यों हो जाता है?
हम्म।
उन्होंने एक बहुत कमाल, और उन्होंने बोला ये मैं तेरे से कह रहा हूं इसको सुनना मत, इसको गांठ बांध लेना कि जब आदमी को नंबर वन होना होता है तो केवल काम करता है, और जब नंबर वन हो जाता है तो सब करता है, केवल काम नहीं करता है।
हम्म। sameer साहब, आपके साथ भी, लिरिसिस्ट के साथ भी ऐसा होता है क्या कि अगर दो या तीन सक्सेसफुल फिल्में आती है जो हिट होती है तो फिर लाइन लग जाती है प्रोड्यूसर्स की? मिसाल के तौर पर अभी आपकी राउडी राठौड़ लगी, हाउसफुल टू लगी, टू ब्लॉकबस्टर्स, तो क्या काम वापस ज्यादा आने लगता है?
डेफिनेटली komal, ये इंडस्ट्री भेड़ चाल जो बोलते हैं ना, यहाँ यही तो सबसे बड़ी तकलीफ है। आप, आप जो है टैलेंट के हिसाब से आपको काम नहीं मिलता, आपकी सक्सेस के हिसाब से।
सक्सेस
इसीलिए बोलते हैं नथिंग सक्सीड लाइक सक्सेस। तो जब आप सक्सेसफुल होते हैं, आप वही होते हैं, सब कुछ वही होता है, मगर एक सक्सेस का जो लेवल लग जाता है ना, तो वो जो बोलते हैं ना Friday टू Friday आपका स्टेटस चेंज होता रहता है, वही सबके साथ हो, चाहे राइटर हो, कोई भी टेक्नीशियन हो, वो जब हिट पड़ती है ना तो पूरा सिनेरियो चेंज हो जाता है।
लेबल लग जाता है।
वही चार जो फ्लॉप होती हैं तो फिर आप कहीं ना कहीं गुमनामी के अंधेरे में खो जाते हैं। मगर उसके लिए कोशिश यही करते रहना चाहिए कि कैसे भी एक हिट पड़े आपकी, एक अच्छा गाना आपका बाहर आए।
और इसके लिए कट थ्रोट कंपटीशन में भी शामिल होना पड़ता है लिरिसिस्ट को, सॉन्ग राइटर्स को।
डेफिनेटली कंपटीशन तो क्या है,
हम्म कंपटीशन तो ठीक है, कट थ्रोट कंपटीशन, वो वो पच्चीस हजार में कर रहा है तो मैं बीस हजार में करने को तैयार हूं।
सी ये, ये प्राइजेस का तो ऐसा है ना komal, किसी की यहाँ कोई फिक्स प्राइस नहीं है।
हम्म
ये सब मार्केट के हिसाब से, जैसा तुमने कहा ना कि जब हिट पड़ती है तो आप डिमांड करो, यहाँ सारा चक्कर डिमांड और सप्लाई का ही है। आप डिमांड में हैं तो आप जो मांगोगे वो आपको मिलेगा, और नहीं चल रहे हैं अगर उस पर आप अड़ते हैं तो कहीं ना कहीं कम, कंप्रोमाइज करना पड़ता है।
तो फिर आपको काम नहीं मिल,
अगर आपका टाइम ठीक नहीं है तो आपको एक कोशिश करनी पड़ती, भैया मनी इज द सेकेंडरी, पहले तो आप एक काम मिले जैसे आप मार्केट में आए, आपको पता है कि जिस दिन आप मार्केट में आएंगे वो सब आप कवर अप कर लेंगे।
तो आपको भी अंडरसेल करना पड़ा है अपने आप को।
डेफिनेटली, डेफिनेटली।
हम्म और तब मतलब एक ईगो को ठेस नहीं पहुंचती है?
यहाँ ईगो जो चीज है ना, अगर आपने उसको कहीं रखा, देखो सेल्फ रिस्पेक्ट की बात अलग है, बट अगर इस इंडस्ट्री में काम करना है और आप ईगो के साथ काम करेंगे तो आप कभी सस्टेन नहीं कर सकते, क्योंकि ईगो ही एक ऐसी चीज है जो आपको मार देती है। और यहाँ बार-बार आपका ईगो हर्ट होता है, क्योंकि ये ग्लैमरस दुनिया है। आप दो मिनट में आसमान की उस ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं जहां आपने सोचा भी नहीं होता है, और वहां से जब ढलान पे आप आते हैं तो जहां जाके गिरते हैं वो भी आपको अंदाजा नहीं होता।
हम्म।
तो जब चढ़ते रहते हैं तब तो सारे ईगो आपके साथ, जब अगर गिरने लगते हैं <laughs> वहां जब आपको ठेस लगती है, मगर ये चूंकि नेचुरल प्रोसेस है कि अगर आप चढ़ाई पे हैं तो ढलान पे आना है, तो उसमें अगर आप ईगो को कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंस देंगे तो आपके Business में आपको बहुत फर्क पड़ जाएगा।
sameer साहब, आपने कहा मैं पीछे मुड़ के कभी नहीं देखता हूं, तो इसलिए मेरी जर्नी कैसी रही ये मैंने कभी सोचा ही नहीं है। आगे देखें तो आने वाले पंद्रह सालों में आप अपने आप को कहाँ देखते हैं?
Komal, मैं बार बार एक ही बात बोलता हूँ ना कि कि जहाँ से चला था वहाँ से आगे हूँ, इस जमी आसमां से आगे हूँ। ये कहना मेरे लिए नामुमकिन जैसा है, क्योंकि यहाँ किसी भी मोड़ पे आके आप ये डिसाइड नहीं कर सकते कि आप कहाँ हैं, क्योंकि आपके पीछे जो आपके हमकदम हैं वो बिल्कुल एक बोलते एक इंच के फर्क पे हैं। आप जरा सा ठहरे वो आपसे दस कदम आगे निकल जाएंगे।
आगे निकल गए।
तो ये हंड्रेड परसेंट श्योर करना, जैसे मैंने बोला Friday टू Friday अगर ये डिसाइड होता है, तो अगर इस Friday मैं बोलता हूं कि हाँ मैं नंबर वन की पोजीशन पे हूं, तो अलर्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि अगले Friday हो सकता है नंबर जीरो पे चला जाऊं। तो ये कहना कि मैं कहाँ हूं बहुत मुश्किल है, मगर ये जरूर महसूस कर रहा हूं कि जिस लड़ाई में, जिस सफर में मैं चल रहा हूं, उसमें मैं जहां था वहां से आगे बढ़ रहा हूं और आगे बढ़ता रहूंगा।
<laughs> वेरी नाइस sameer साहब, भगवान करे आप बहुत बहुत आगे बढ़ें और इसी तरह लोगों का मनोरंजन करते रहें आपके बहुत ही बेहतरीन गानों के साथ। Thank you so much for being with.
Thank you Komal, thank you very much.
तो दोस्तों, ये थे सॉन्ग राइटर लिरिसिस्ट sameer। इनका काम इनके लिए बातें करता है because he is done great work, lovely lovely work, he is entertained you with wonderful songs. और इसी तरह इनका, इनकी जो जर्नी है, इनका जो सफर है, चलता रहेगा। एंड हमारी यही दुआ है कि he keeps entertaining you and me and all of us for years and years to come.